Mission India fit इस टूर के लिए 5 से 14 जुलाई तक Guru mann जी यहाँ पे हैं।
हे गाइस, मैं प्रीति राजपूत और आज हमारे साथ है फिटनेस लवर्स के रोल मॉडल guru mann. आइए उनसे जानते हैं कि उनका फिटनेस का ये सफ़र कैसे शुरू हुआ और लेते हैं कुछ फिटनेस टिप्स। Guru mann, आपका हमारे प्रोग्राम में स्वागत है।
Thank you.
सबसे पहले तो आप मुझे बताइए कि एक फिटनेस लवर, फिटनेस ट्रेनर होने के नाते आपके लिए फिटनेस का मतलब क्या है, आप उसको कैसे डिफाइन करते हैं?
देखिए, फिटनेस का सिंपल सा है, फिटनेस का मतलब आप फिट हो इनसाइड एंड आउटसाइड, आपको हेल्थ प्रॉब्लम ना हो, झुकने में तकलीफ ना हो, बैठने में तकलीफ ना हो, जो बेसिक चीज़ें हैं जो इंसान करता है उसको करने में कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। फिटनेस का मतलब ये नहीं कि आपकी बॉडी बहुत अच्छी होनी चाहिए, वो एक्सट्रीम लेवल है फिटनेस का। तो फिटनेस की डेफिनेशन सिंपल है कि आप हेल्थ प्रॉब्लम ना हो, अंदर की मशीनरी है ना, डायबिटीज़, कोलेस्ट्रॉल, ब्लड प्रेशर चीज़ें ना हो, अंदर से हेल्दी हो और बाहर से भी हेल्दी हो, और आपकी बॉडी की फ्लेक्सिबिलिटी हो, मोबिलिटी हो, तो आप आज फिट हो और आप काम कर सकते हैं। आ, कोई भी काम, बेंडिंग से लेकर भागना, उठना, कूदना, सो ये चीज़ों में so simple as fitness is inside and outside healthy is important.
हम्म, जैसे कि guru mann, आजकल हम देखते हैं कि हर कोई अपने काम को लेके, अपने लाइफस्टाइल को लेके बहुत ज़्यादा बिजी रहता है, तो ऐसे में अपने लाइफस्टाइल को फिटनेस के लिए किस तरीके से एडजस्ट किया जाता है?
जो भी बिजी रहता है वो आठ घंटे रहता है, इससे ज़्यादा नहीं है। इससे ज़्यादा है तो I don't know कौन सा काम है वो। तो आपके पास टाइम है आ, और वहाँ से क्या होता है कि हम बोलते हैं कि हमारा काम ऐसा है, हम बहुत ही बिजी हैं, तो जो जिम जाते हैं वो सारे बिजी हैं। जिम फ्री लोगों के लिए नहीं बना, जिम बिजी लोगों के लिए बना है। सो uh, उनके लिए बहुत ही सिंपल है कि they have to start eating right. सबसे पहले काम उनका है कि उनको खाने पर ध्यान देने की ज़रूरत है। जिम ज्वाइन करना उतनी उनके लिए प्रेफरेंस नहीं है, क्योंकि वो बोल रहे हैं टाइम नहीं है। खाने के लिए तो इंसान के पास टाइम है।
Yes.
If you don't eat you will die. So खाने के अंदर सबसे पहली चेंज जो इंसान को करनी ज़रूरी है वो है कि सुबह दोपहर तीन टाइम खाने के साथ दो स्नैक ऐड किए जाए। कौन सी भी जॉब है, कैसी भी जॉब है, आपके पास फूड अवेलेबल है, घर से आप टिफिन लाते हो, तो आपको वहाँ पर जो उस आठ से दस घंटे का प्लान करना पड़ेगा। एक बार आपने प्लान कर लिया, वही प्लान आपका चलता जाएगा महीनों तक। एक बार ही आपने संडे को बैठकर प्लान करना है, मंडे और हर दिन वही चलेगा। तो वो प्लान प्लान तभी एग्जीक्यूट होगा जब आप बैठकर उसको प्लान को डिज़ाइन करेंगे। हर एक चीज़ को डिज़ाइन करने के बाद उसको एग्जीक्यूशन की ज़रूरत है। तो हम प्लान को डिज़ाइन भी नहीं करते और एग्जीक्यूट नहीं करते, हम बोल देते हैं टाइम नहीं है। टाइम तो बराक ओबामा जो है फोर्टी फाइव मिनट जिम जाते रहे, प्रेसिडेंट रहे अपने टाइम पे, और दुनिया के सबसे बिजी बंदा, और हम बोल रहे हैं हमारे पास टाइम नहीं है, जबकि उस बंदे के पास टाइम नहीं था। So it's not waste you can making time, so it's all about making those changes.
तो अकॉर्डिंग टू यू आप किस तरीके की टिप्स देना चाहेंगे कि डाइट्स में किस तरीके की चीज़ों को फॉलो करना चाहिए, और ख़ास तौर पे इंडियंस के लिए जिनको पराठे, बटर इस तरीके की चीज़ों में बड़ा शौक होता है?
देखो, मैं फॉलो करने के मैं बोलूँगा एलिमिनेट करना चाहिए। हम्म। हमारे बंदे को सबसे पहले एलिमिनेशन की ज़रूरत है। घर के अंदर जो बैड क्वालिटी का ऑयल है उसको एलिमिनेट करने की ज़रूरत है, उस पर ब्रेक लगाने की ज़रूरत है। वो आपकी नहीं, आपके बच्चे जिनको बिल्कुल मालूम नहीं है कि आप क्या कर रहे हो, क्या बना रहे हो, आप उनका भी, उनकी हेल्थ भी डेंजर में डाल रहे हो। और इंडिया ऑलरेडी लीड कर रहा है हेल्थ प्रॉब्लम में, तो this is not good example. दूसरा, घर के अंदर चीनी के ऊपर ब्रेक करनी पड़ेगी, हाफ करना पड़ेगा जो भी आप कर रहे हो। पहला है आपका तेल, दूसरा है आपका शुगर, तीसरी है आपकी सोडियम मतलब सॉल्ट।
इन चीज़ों को लेकर
इन तीनों चीज़ों के ऊपर ब्रेक लगा देंगे, एलिमिनेशन कम कर देंगे, तो जो तीन प्रॉब्लम घरों के अंदर है, डायबिटीज़, कोलेस्ट्रॉल, ब्लड प्रेशर, वो भी कम हो जाएगा। तो उनके लिए मेरे यही है कि एलिमिनेट करें बिफोर यू ऐड ब्रोकली की सब्जी, brown rice, you know it's it's something we talking about, थोड़ा एडवांस हो गया, दलिया, ओट्स। मैं चाहूँगा जो खा रहे हैं वो कैसे बन रहा है उसके ऊपर थोड़ी ब्रेक लगाएं, ये ज़्यादा मैटर करता है।
ये मैटर करता है। पंजाबी जो होते हैं वो किसी चीज़ में सेक्रीफाइस वो नहीं करते हैं कि हाँ हमें एडजस्ट करना चाहिए या थोड़ा कम, वो लोग प्यार खूब डालते हैं तो उसके साथ खाने में भी वो प्यार दिखाई देता है। तो आपने ये किस तरीके से इस चीज़ को मेंटेन किया?
देखिए, ये तो आपकी बात सही है पंजाबी, लेकिन यहाँ पर इस समय बात स्टेट की नहीं है, बात हेल्थ की है।
यस,
और हेल्थ किसी भी कंट्री में हो, एक इंसान की हेल्थ ज़रूरी है। पंजाबी जो बटर चिकन ये चीज़ें पार्टियों में अच्छा लगता है, मैं चाहूँगा उसी के दौरान इसकी इंजॉयमेंट हो, घरों में इसका इस्तेमाल नहीं है, क्योंकि that is not a good thing to eat.
हाँ, यस।
Punjab number one state है इंडिया का, ओबीस, सबसे ज़्यादा मोटापा पंजाब में है, सबसे ज़्यादा अनहेल्दी अगर विमेन की बात करें तो पंजाब में है। प्राउड की बात तो नहीं बोलूँगा, मैं पंजाबी हूँ, मुझे बात बताने के लिए अब ये डेटा पड़ा हुआ है, सर्च करें विकीपीडिया में, नंबर वन पंजाब स्टेट है। तो it's not a good example. So हम वो बात अच्छी लगती है, वो पंजाब वो नहीं रहा आजकल, वो चीज़ नहीं है जो पास्ट की थी, आ, क्योंकि सारा इंडिया के अंदर प्योरिटी इज़ एन इशू. तो मेरे ख्याल में जो जो अभी बटर चिकन की बात बोलें, ये ये पार्टियों में अच्छा लगता है। मैं भी ये खाता रहा हूँ, लेकिन मैं जब नाइन्टीज़ की बात करूँ, जब मैं फिटनेस लाइन में आया तो धीरे धीरे मुझे एलिमिनेट करने की ज़रूरत पड़ी। और आज मैंने नहीं, मैंने अपने फैमिली के अंदर, अपने मॉम और फैमिली के अंदर चीज़ों को एलिमिनेट किया है। मॉम को मैंने सर्टन डाइट पर नहीं लगाया हुआ है, उनको एजुकेट कर दिया है कि मॉम ये तेल, ये तेल के अंदर ये डिफरेंस है, अगर ये खिलाएंगे तो आप आने वाली जनरेशन मेरी देखने में आपको दिक्कत आएगी। You have to connect with your parents to tell कि ये यहाँ ऐसा नुकसान होने वाला है। तो आ, मैंने कुछ कुछ टफ चीज़ों का इस्तेमाल किया अपने घर के अंदर, बताया, अपने आप को एजुकेट करने के बाद मैं अपने पेरेंट्स को एजुकेट कर रहा हूँ। उसके बाद मैंने इंडिया के बारे में सोचा है कि अगर मेरे मॉम मेरी मुझको सुन सकते हैं, वो चेंज कर सकते हैं, तो जो बाकी घरों के अंदर मॉम्स है, they can do the same thing, they just need the information out. So I think that's.
Fans जो हैं वो क्योंकि हमेशा से जानना चाहते हैं कि guru mann का डेली रूटीन क्या है, कि वो किस तरीके से करते हैं, किस तरीके से चीज़ों को फॉलो करते हैं, क्या डाइट लेते हैं।
देखिए, पहली बात तो कि मैं आप जैसा हूँ इस समय, मैं तो बॉडी बिल्डर नहीं हूँ, ना मैं कम्पीट करता हूँ, लेकिन हेल्दी रहूँगा तो अपनी मैं एज को भी हाइड करूँगा कि मैं अगर ज़्यादा एज हूँ पेपर के ऊपर, लेकिन मेरी उतनी एज नहीं दिखेगी बिकॉज मैं सही खा रहा हूँ। तो जब सही फूड खा रहे हैं तो you will look young. At the same time आने वाले खतरे से बचेंगे, हेल्थ प्रॉब्लम जो आ रही है इंडिया को, तो जो नंबर चेंज हो रहा है वो मैं चेंज करूं, क्योंकि इंडिया का यंगेस्ट कंट्री है, पैंसठ परसेंट पॉपुलेशन। अगर हम यंग लड़के सही खाना शुरू कर दे तो इंडिया अनहेल्दी होगा नहीं आगे, पैंसठ से बिगर बिग नंबर। तो मैं क्या करता हूं कि मेरे कोई ज़्यादा हार्ड रूल नहीं है इस समय, तो जैसे मेरे गोल्स इंडिया की तरफ ज़्यादा है तो मेरे अपनी डाइट के ऊपर थोड़ा फ़र्क पड़ा हुआ है, क्योंकि मैं ट्रैवल बहुत कर रहा हूँ, अपना फूड खुद नहीं बना पा रहा हूँ क्योंकि मैं होटल में हूँ, यहाँ हूँ, कहाँ हूँ, अब यहाँ tseries में हूँ, तो यहाँ भी अभी कुछ ना कुछ हमें डाइट करनी पड़ी जो बाहर से ले आए हैं, सो इट्स स्लाइटली कॉम्प्रोमाइज़।
ओके।
मेरा ज़रूरी है कि मैं ब्रेकफास्ट टाइम से लेता हूँ, सबसे पहला काम है ब्रेकफास्ट है कि सबसे ज़रूरी है कि ब्रेक करना फास्ट को जो रात का है। उसके बाद हर तीन घंटे के अंदर मैं मील लेता हूँ। और आ, दो चीज़ें हैं, या तो मेरा फोटो शूट आ रहा है जिसके लिए मुझे पूरा स्ट्रिक्ट होना पड़ेगा, एक एक ग्राम का हिसाब देना पड़ेगा कि मुझे यही खाना है, मैंने इससे ज़्यादा नहीं खाना, पोर्शन पोर्शन कंट्रोल ज़रूरी है। दूसरा ऑप्शन है कि मेरा कोई शूट नहीं है और मैं उसके ऊपर ब्रेक नहीं है, रिस्ट्रिक्शन नहीं लगाऊंगा, डाइटिंग नहीं करनी, उसी चीज़ को थोड़े हिस्से में सारा दिन में बांट कर खाना है। लंच, ब्रेकफास्ट, डिनर तीन के आगे दो हेल्दी स्नैक ऐड करने ज़रूरी है जो आपको फ्यूल देते रहें और आपकी परफॉर्मेंस ड्रॉप ना हो। कई लोगों की परफॉर्मेंस शाम के चार बजे ड्रॉप होनी शुरू होती है पाँच बजे, क्योंकि फ्यूल ख़त्म हो चुका है और वो फोर्स करता है रात को ओवर ईटिंग करने का या वहाँ पर गलत चीज़ खाने का, या स्मोक और या दारू वगैरह। सो मैं स्नैक ज़रूर ऐड करता हूँ जो मेरे उस इन्वर्टर को, आप बोल लो बैटरी को चार्ज करते हैं दोबारा लाइट जाने के बाद उस पावर को। So we need that charge backup to make sure we keep the inverter going.
अपनी बॉडी को तो आपने फिट रखा ही, अपने आप को फिट रखा, इसके बाद लोगों को इसके लिए अवेयर करने का आइडिया आपको कैसे आया? Fit India Mission, इसका आइडिया आपने कहाँ से मतलब स्टार्ट किया कि हाँ हमें ऐसा कुछ करना चाहिए अपनी कंट्री के लिए?
2010 के अंदर जब मेरा फ़ोटोशूट था यूएस के अंदर, तो उस दौरान मैंने शर्ट उतारी हुई थी। उस दौरान जब मेरा किसी फीमेल थी, वाइट फीमेल, जिसने पूछा कि आप, आपकी फ़िज़ीक बहुत अच्छी है और आप कहाँ से हो, आप इटली से इटालियन हो? और मैं स्माइल की। उसके बाद आप मिडल ईस्टर्न हो? मैं नो I am Indian, क्योंकि इटालियन और मिडल ईस्टर्न जैसे अफगान, ईरान, सेम कलर है ब्राउन, सो उनको लगा तो दैट्स कूल, गुड।
Okay.
उसने फ़जीक मुझे कॉम्प्लीमेंट दिया और बोला कि ये नेवर सीन फिट इंडियंस। तो वहाँ से जो मेरे दिमाग में आया कि उसने मुझे कॉम्प्लीमेंट दिया लेकिन कम्युनिटी के ऊपर एक पॉइंट किया।
हाँ।
मैंने वहाँ घर आकर बात की तो बताया उन्होंने जैसे लाइटली ये छोड़ो, तो वो मुझे बात पिंच की जिसके ऊपर मेरा दिमाग चलता रहा। वो महीने चलते रहे, मैंने एनालाइज करना शुरू किया जिस इंडियन को मैं देखता रहा हूँ यूएस में, तो देखा कि ये बंदा ठीक नहीं है। यो मैं एनालाइज करता रहा हूँ छः महीने सात महीने जब भी मैं ट्रैवल किया, तो उस समय वो मुझे बात पिंच की जिसके ऊपर मैंने इसके ऊपर सोचना शुरू किया, गूगल सर्च की, W H O World Health Organization report ली, इंडिया उन्नीस सौ नब्बे से पचानवे, पचानवे से दो हज़ार का इंडिया का जो जो अनहेल्दी रेट है वो बढ़ता जा रहा है।
और अगर ऐसा चलता रहा तो इंडिया 2030 में दुनिया का सबसे सिकेस्ट कंट्री होगा। Economy इंडिया की उस समय कम थी, बढ़ गई है, पैसे बहुत अच्छे बन रहे हैं, हेल्थ उस समय डाउन हो रही है।
हाँ, फिटनेस और हेल्थ पे कोई ध्यान नहीं।
आप 90s किसी की पिक्चर देख लो, आप अपने फादर की पिक्चर, घर की पिक्चर देख लो, किस सेलिब्रिटी, बॉलीवुड सेलिब्रिटी पिक्चर देख लो और आज की पिक्चर देख लो, you see there is a weight, unnecessary weight, because उस समय ये चीज़ें नहीं थी जो आज हम कर रहे हैं। सो, मुझे वो पिंच की, मैंने काम किया, बहुत साल काम किया, मैं वो मैसेज लोगों तक पहुंचाने के लिए मैंने एफर्ट बहुत साल किए, फेल हुआ फेल हुआ, tseries से बात हुई, चैनल शुरू किया, यूट्यूब के थ्रू वो बात लोगों तक पहुंची। और ये एक मेरी बात थी जब मैं इसको मिशन इंडिया फिट के ऊपर काम किया, जिसमें दस साल होने वाले हैं।
आपने देखा होगा कई लोग आपको जो फॉलो करते हैं, यूथ फॉलो करते हैं, वो कई बार आपसे टिप्स लिखते होंगे, कमेंट्स करते होंगे, तो कई बार वो सिक्स पैक जो कि आजकल के लड़कों का शौक है कि सिक्स पैक बनाने हैं, बॉडी मस्कुलर बॉडी होनी चाहिए, तो आप ऐसे यूथ को क्या कहना चाहेंगे कि किस चीज़ पर ज़्यादा फोकस करना चाहिए?
ये मैंने प्रोग्राम बनाए हुए हैं। आई थिंक हाँ। मैंने मेरे थर्टी के आसपास, थर्टी थर्टी वन के पास प्रोग्राम्स है जो फ्री ऑफ कॉस्ट है, जो tseries के चैनल के ऊपर अवेलेबल है। उसके अंदर आपने गेन करना है, आपने लूज करना है। आप चालीस के वर्कआउट नहीं करते, आपको डाइट चाहिए, आपको डायबिटीज़ है, आपको कोलेस्ट्रॉल है, बच्चे की एज दो साल है, दो से बारह साल की एज के अंदर डाइट। सो मैंने हर तरह की डाइट दी, इंक्लूडिंग सिक्स पैक तक की डाइट है, जिसको फॉलो कर कर तभी फॉलोअर्स आपको मिले हैं। वो फॉलोअर्स नहीं है, वो एक्चुअली रियल पीपल है जिनको रिजल्ट मिले हैं, दे फॉलोइंग मी। और मैं प्रोग्राम पर प्रोग्राम बनाता जा रहा हूँ, जब चीज़ काम करती है, लोग फीडबैक दे रहे हैं and you continue doing it, so वो लोग फॉलो करते जाएं रेस्ट ऑफ देयर लाइफ। तो ऑफकोर्स ये सारा फॉर्मूला बाहर ऑलरेडी है टू हैव दैट.
जो आपके फॉलोअर्स है कभी वो ये तो नहीं पूछे कि सर आप बॉडी से मतलब बॉडी बना के गर्लफ्रेंड को किस तरीके से इम्प्रेस करना है या गर्लफ्रेंड?
अच्छा, ऐसी क्या? हाँ, ऐसे क्वेश्चन पूछते नहीं है तो पूछ ये पूछते हो कि अब कितनी गर्लफ्रेंड रही है ऐसी, you know. तो ये पर्सनल क्वेश्चन है, ये फनी क्वेश्चन आप बोल देते हैं, ओके आप बोल देते हो जब टाइम होता है, यू यू बिन थ्रू। लेकिन जैसे मैं मैरिड हूँ, मुझे ग्यारह बारह साल हो चुके हैं, सो इन क्वेश्चन से मुझे थोड़ा लगता है कि दिस इज, मैं I am too old to answer this question. But हमारे यूथ के अंदर ऐसा होता है कि वो एक इसलिए ये क्वेश्चन पूछते हैं, अगर आपने बात की है तो वो इसका फ़ायदा लेना चाहते हैं बॉडी का, ताकि वो अच्छे लगें, लड़कियों को इम्प्रेस कर पाएँ। वो ये नहीं सोचते यहाँ से हम करियर निकाल कर हम आगे कहाँ जा पाएँ, you know.
करियर निकाल सकते हैं, हेल्थ पे बहुत सबसे मेन हेल्थ ज़रूरी है।
हेल्थ बहुत ज़रूरी है। लड़कियाँ ज़रूरी नहीं कि आपकी फिटनेस है तभी हेल्दी है, तो लड़कियाँ तो ऑफकोर्स वो आपका डिपेंड करता है ओवरऑल आपकी how you look, how you nature and all these things matter, not physique on.
तो ये थी हमारी guru mann के साथ कुछ खास बातचीत। आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो कमेंट करना ना भूलें। हमारे चैनल HS NEWS को अभी सब्सक्राइब करें।
देश और दुनिया से जुड़ी हर छोटी और बड़ी अपडेट्स के लिए सब्सक्राइब करें HS NEWS और किसी नोटिफिकेशन को पाने के लिए बेल आइकन को दबाना नहीं भूलें।